Hello future officers, welcome to Exam Originals. आज हम लोग बात करने वाले हैं lecture number 31 and this is going to be our last session of MP history, specifically art and culture as well as the Indian art and culture also, right? तो हम लोगों ने फिलहाल पूरा सब कुछ तो पढ़ ही लिया है, राइट? आज की क्लास में मैं कांग्रेस सेशंस, मध्य प्रदेश से रिलेटेड सेशंस के बारे में भी बात करने वाला हूं, right? In today's class we are going to talk about some of the previous year questions जो पूछे गए हैं, और आपको आज पता चल जाएगा कि आर्ट एंड कल्चर कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तकरीबन 20 के करीब क्वेश्चंस पूछे गए हैं। अगर अभी आप लोग देखेंगे ना तो इसी साइट्स में mppsc के 2021 में सबसे ज्यादा क्वेश्चंस आर्ट एंड कल्चर से पूछे हैं, राइट? और जिस तरह से मैंने पढ़ाया है, थोड़ा बहुत अगर आप मगअप करना चालू करेंगे तो काफी कुछ क्लियर हो जाएगा और मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस भी सॉल्व होंगे जहां से हमने पढ़ाया है, और जहां से नहीं होंगे तो मैं आपको बताऊंगा कि आपको करना क्या है, कैसे करना है। क्योंकि देखो टीचर का एक लिमिटेशन ये हो जाता है कि हमारे पास एक लिमिट है। लिमिट क्या है गाइस, आप लोग भी जानते हैं लिमिट क्या है कि यार क्वेश्चंस वो कहां से पूछ लें, कौन सा स्टेटमेंट उठा के पूछ लें, ठीक है। अंतर्यामी नहीं है अपन, अपन को लिमिटेड पढ़ना है और तकरीबन 75 प्लस मार्क्स कैसे भी करके लेकर आना है, राइट? 75 प्लस मार्क्स, इसके ऊपर जाने की कोशिश करोगे तो भाई 20 क्वेश्चंस तो ऐसे होते हैं कि अच्छे अच्छे तुर्रम खा भी नहीं कर पाते हैं, राइट? तो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, इनको प्लीज देखिएगा और आप समझने की कोशिश करिएगा किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यहाँ पे मैं क्वेश्चंस बताने की कोशिश करूंगा। Which of the following is not a famous painter of Madhya Pradesh. यहाँ पर आप देखिए क्वेश्चन पूछा है personality based, personality, personality based questions आपसे पूछा है कि इनमें से कौन सा फेमस पेंटर नहीं है मध्य प्रदेश का। तो देखिए नाना साहेब जो पंसे जी जो है ना, ये म्यूजिशियन है, काफी फेमस म्यूजिशियन है, इनसे डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए जी, जो मंधाता है, it was the ancient name of which pilgrimage centre, right? जो मंधाता है, आपने नाम सुना होगा मंधाता, तो ये पिलग्रिमेज सेंटर है किसका, विच ऑफ द फॉलोइंग। तो गाइस आप लोग जानते हो ओमकारेश्वर या ओमकारेश्वर, कारेश्वर, तो आपके यहाँ पर स्टेटमेंट में लिखा हुआ है Omkareshwar. Omkareshwar is the main thing जो मंधाता डायरेक्टली कोरिलेट कर रहा है। तो देखिए प्रीवियस जो नेम्स होते हैं किस नाम से जाने जाते हैं, तो ये भी हमारे लिए और आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। Next guys, in which of the following regions Kalgi Turra, याद करो मैंने एक ट्रिक से बताया था, है कि नहीं है, ट्रिक से याद करवाया था निमाड़ क्षेत्र में, राइट? तो कलगी टुर्रा जो है फोक ड्रामा है कहाँ का, तो निमाड़ क्षेत्र का है। निमाड़ में याद करो वो कलगी गुड़िया की कलगी संवार रही थी, कलगी नहीं संवरी तो मारा, आलू खिला के कलगी संवार रही थी, ऐसे करके मैंने ट्रिक से बताया था ना आपको। तो निमाड़ क्षेत्र से डायरेक्ट ये क्वेश्चन रिलेटेड है। Now which of the following inscription, जो कि पहली एडवर्टाइजमेंट ऑफ द वर्ल्ड के नाम से भी जानी जाती है, तो याद रखिएगा दसपुर इंस्क्रिप्शन जो है। अब ये ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो कहीं ना कहीं रैंडम होते हैं। अब कभी इंस्क्रिप्शंस पे क्वेश्चन आए तो आप लोग प्लेसेस जरूर देखिएगा, प्लेसेस कौन कौन सी होती हैं, इस तरीके के भी क्वेश्चंस आप देख सकते हो। Then who was the author of Mudra Rakshas.
कौन बंदा था जो ऑथर है। तो मैंने आपको पढ़ाया है स्पेसिफिकली, कितने सारे पर्सनालिटी बेस्ड क्वेश्चंस बताए हैं, इवन पर्सनालिटीज ने क्या-क्या लिखा है, we talked about that also, right. तो मुद्र राक्षस जो किताब लिखी थी वो विशाख दत्त ने लिखी थी, विशाखा दत्ता, विशाखा दत्ता, विशाख दत्त, इन्होंने मुद्र राक्षस लिखी। Direct question, personality based question, right. You can see next question, the shape of which tree is found in the seals from the Indus Valley civilization. तो इंडस वैली सिविलाइजेशन से भाई कोई ट्री है, अब भाई वो ट्री कौन सी पाई गई है, तो बड़ा टफ सा हो जाता है क्योंकि काफी मतलब किताबों में मिलता नहीं है, लेकिन क्वेश्चन पूछ लिया है तो वैसे पीपल का पेड़ है, राइट, याद रख लेना पीपल का पेड़ है, राइट, जो कि वहां से पाया गया। अब इस तरीके के भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, जैसे मैंने पेंटिंग्स बताई थी, तो इस पे क्वेश्चंस आप स्पेसिफिक समझो कि पेंटिंग्स बेस्ड क्वेश्चन पूछ लेंगे, है ना, कि भाई, अ, डांसिंग गर्ल कहाँ देखने को मिली, ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है। आपसे पशुपतिनाथ की सील के बारे में पूछ सकते हैं। अब अभी तो आपसे पीपल का पेड़ ही पूछा है, ये भी पूछ सकते हैं कि पशुपतिनाथ के इर्द गिर्द कौन कौन से जानवर बैठे हुए हैं, एक तो इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लिए जा सकते हैं। नेक्स्ट वन गाइस, आप देखिए 48 क्वेश्चन जो आया था, the unique features of whose administrative system was the development of village autonomy. अब ये जो क्वेश्चन है ना, ये मेडाइवल से रिलेटेड है, राइट। अब इसमें भी आप लोगों ने कहीं ना कहीं तो पढ़ा होगा, इवन ये लूसेंट में लिखा है चोला, जो चोला लोग थे ना काफी फेमस थे, राइट, चोला लोग काफी फेमस थे। तो हम लोग जब चेरास के बारे में, मतलब आप लोगों ने पढ़ा होगा मेडाइवल में चेरास, चोलास, पांड्यास, इनके बारे में पढ़ो तो दो, दो तीन, दो तीन डिस्क्रिप्शन, दो तीन, दो तीन डिटेल जरूर आप लोग याद करिएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था फोर्टी नाइन्थ क्वेश्चन, देखिए आप, to which period do the sites of Ellora and Elephanta. अब याद करिए ये मैंने पढ़ाया है, चिल्ला चिल्ला के पढ़ाया है, एंड ये जो है राष्ट्रकूट है, राष्ट्रकूट उन्होंने ये बनवाया है, एलोरा केव्स एंड अजंता के एलिफेंटा केव्स आल्सो, राइट। तो ये भी हमें याद रखना है, राष्ट्रकूट इन्होंने ये बनवाया था। Now which Chandel king faced the Mahmud Ghaznavi, कौन सा ऐसा चंदेल का राजा था, चंदेल का राजा था जिन्होंने महमूद गजनवी को फेस करा था, तो याद रखना है विद्याधर। क्या नाम है जी? विद्याधर, विद्याधर, धर, विद्याधर जी, राइट। तो उसने फेस करा था। तो बस डायरेक्ट आप इतना ही याद रखिए, राइट, इतना ही याद रखना है, इससे ज्यादा याद करने की कोई जरूरत नहीं है। देखो जब भी आप पढ़ो तो थोड़ा सा किन किन के बीच में लड़ाई हो रही है ये देख लो, ठीक है। अगर उनका कोई एडमिनिस्ट्रेशन है तो वो देख लो, कोई स्पेसिफिक नीति थी जिस तरीके का उन्होंने, अ, वॉर लड़ा था तो वो देख लीजिए। इस तरह से अगर आप अपना अप्रोच रखेंगे ना गाइस, तो 100% आपको कहीं ना कहीं समझ में आ ही जाएगा। Now next question जो पूछा गया है, मलव संवत जो था उसको हम किस और नाम से जानते हैं, तो इसको कृत, के आर आई टी संवत के नाम से भी जाना जाता है, कृत संवत के नाम से। अब ये चीज कई, कई बार छोड़ने के लिए आती है, इसको आप कहां से उठाओगे, कहां से ढूंढोगे, तो कुछ क्वेश्चन छोड़ने के लिए आते हैं, इसलिए उस पर टेंशन नहीं होना है।
Don't sleep night over it, right? वो don't sleep night over it मतलब ऐसा है कि भाई ये क्वेश्चंस पे अपन कितना दिमाग लगाएंगे, राइट? कुछ क्वेश्चंस छोड़ने के लिए आते हैं, उनमें से ये था। Now next आप देखिए जी, जो छीट का कॉटन क्लोथ होता है, छीट के कपड़े पहने जाते हैं, अब ये मध्य प्रदेश में किस रीजन में फेमस है, तो ये तो मतलब पढ़ते ही है, जैसे चंदेरी के बारे में पिछली बार क्वेश्चन पूछा गया था, राइट? महेश्वरी साड़ीज भी काफी फेमस है, राइट? तो ऐसे ही छीट के जो कपड़े हैं आपको धार में देखने को मिलते हैं। कहाँ पे? धार में। तो ये स्पेसिफिक प्रोडक्ट स्पेसिफिक क्वेश्चन हो गया। अब यहां से हमें ये समझ में आ रहा है कि भाई जीआई टैग्स के बेस पे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। GI tags you know very well, है ना? तो जीआई टैग अगर किसी क्षेत्र का फेमस है तो उस पर क्वेश्चन पूछा जा सकता है, उसकी स्पेसिफिकलिटीज या स्पेसिफिकनेस के ऊपर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो this is how you need to study, right? ये भी आप लोगों ने क्वेश्चन देख लिया। Then next question देखिए आप, which of the following, पढ़िए जरा, पढ़िए पढ़िए, everyone read it, yes everyone guys please read it down, yes Tanu, Varsha पढ़ो इसे, अनीता जी समझ में आ रहा है, समी अहमद, राइट? देखिए जैसे ये क्वेश्चन पूछा गया, अब ये क्वेश्चन क्या है ना, ये भी थोड़ा सा छोड़ने के लिए तो मतलब हो सकता है। अब क्योंकि हिस्ट्री में आप कितना डेप्थ में जा सकते हो, आप सोचो ना, हमेशा याद रखना एक होता है cost benefit analysis. Cost benefit आप लोग जरूर देखिएगा जब आप लोग तैयारी करें। तो कई बच्चों को मैंने देखा है कि वो करंट अफेयर में इतने ज्यादा मशहूर हो जाते हैं, मसरूफ हो जाते हैं कि सिर्फ और सिर्फ करंट ही पढ़ते रहते हैं, राइट? सुबह से शाम तक एमपी का करंट पूछ रहा है, और एमपी ने करंट के नाम पे क्वेश्चन क्या पूछा है, या तो बहुत सड़ा सा क्वेश्चन पूछा है या फिर इतना ज्यादा फैक्चुअल क्वेश्चन पूछा है कि जिसमें हमें कुछ नहीं करना है, अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो वाला हमें टेक्निक अपनानी है, राइट? तो इस तरीके से गाइस आप लोग समझने की कोशिश करिए, क्वेश्चंस जो होते हैं ना थोड़े से थोड़े से टीडीएस भी हो जाते हैं। तो आप अपना एक, एक जोन देखिए कि जिस जोन में आप ज्यादा अच्छा परफॉर्म कर सकते हो तो उस पर थोड़ा और ज्यादा मेहनत करिए। जहां पर कॉस्ट बेनिफिट कम है, जहां से क्वेश्चंस कम आ रहे हैं या फिर क्वेश्चंस आ रहे हैं लेकिन आप सॉल्व नहीं कर सकते, तो उन जोन को मेरा तो ये मानना है उन क्वेश्चंस को छोड़ दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। जैसे ये question which of the following statement about freedom movement in Madhya Pradesh, अब इसमें इनकरेक्ट पूछा है, कई बार हम लोग इनको नहीं पढ़ पाते, तो जब भी क्वेश्चंस आए तो आप ये इनकरेक्ट करेक्ट ये जरूर देख लीजिएगा, राइट? अब देखिए इसका आंसर था सिपाही बहादुर सरकार, इन्होंने स्टैब्लिश करा था जी इंदौर को। तो ये देखो ये कॉमन सेंस से भी सॉल्व हो सकता था क्योंकि इंदौर का सिपाही बहादुर सरकार से कोई लेना देना नहीं है, और इन्होंने पूछा क्या है इनकरेक्ट, तो ये या तो छोड़ने के लिए या तो कॉमन सेंस से भी आप चाह के सॉल्व कर सकते हो। और बाकी ये सब तो हम लोगों ने पढ़ा ही है, ये मैं नहीं पढ़ाया है, खाजा एंड भीमा नायक के बारे में मैंने नहीं पढ़ाया अपनी लास्ट क्लास में, शंकर शाह के बारे में मैंने खुद ने पढ़वाया है लास्ट क्लास में, गढ़मंडला स्टेट के बारे में, फिर Jujhar Singh, Devnath Singh of Ramgarh fort against the British rule, ये भी मैंने आपको बताया था, राइट। तो इस तरह से क्वेश्चंस बन जाते हैं। Then next question जो पूछा गया, which of the following district, in which of the following district, यहाँ पे गोटमार फेयर। अब हमारे मध्य प्रदेश में चूंकि कल्चरल डाइवर्सिटी काफी आई है, राइट, तो ऐसे culture related culture based question भी पूछ लेते हैं, जैसे गोटमार फेयर। तो गोटमार फेयर जो है मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में खेला जाता है, तो जनरली भारिया ट्राइब होती है और छिंदवाड़ा क्षेत्र है, छिंदवाड़ा।
छिंदवाड़ा, वहां पर आपको गोटमार फेयर देखने को मिलेगा, राइट। गोटमार फेयर आपको वहां देखने को मिलेगा। अब देखिए ये मैंने पढ़ाया था, आप लोग याद करिए। Which of the following column is not correctly, अब यहां पे भी देखिए नॉट करेक्टली मैच। अब यहां पे मालूम है आप लोग जब पढ़ेंगे ना तो जनरली बच्चे पगला जाएंगे। क्यों पगला जाएंगे? देखो इसको समझो, हरिशंकर परसाई जी ने हंसते हैं रोते हैं लिखी है, मैंने चिल्ला चिल्ला के पढ़ाया था। हरिशंकर परसाई जी व्यंग्यात्मक रचनाएं लिखा करते थे। रानी नागफनी की कहानी बहुत फेमस है, Harishankar Parsai ji wrote it. Then Bhawani Prasad Mishra की अगर हम बात करें तो इन्होंने गीत फरोस लिखी है, ठीक है। सतपुड़ा के घने जंगल लिखे हम लोगों ने पढ़े हैं, सतपुड़ा के घने जंगल, everyone wrote about, learn about it also. फिर नेक्स्ट जो है ना हिम्मतगिरी, हिमतरंगणी, सॉरी हिमतरंगणी जो है गाइस ये इनमें फंसा दी है। ये दोनों तो भवानी प्रसाद मिश्र जी ने लिखी है, लेकिन हिमतरंगणी जो है वो माखन लाल, माखन लाल चतुर्वेदी जी ने लिखी है, ठीक है। चतुर्वेदी जी ने, माखनलाल चतुर्वेदी जी ने ये लिखी हुई है। तो आप लोगों को ये याद रखना है कि हिमतरंगिणी किसने लिखी है। तो कई बार इस तरह से आपको और टफ और परेशान कर सकते हैं, क्योंकि हम सब याद नहीं रख सकते। लेकिन मैं यही कहूंगा कि आप जितना रिवाइज करना चाहें करिए, प्लीज बार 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 रिवाइज करोगे इन चीजों को तो हंड्रेड परसेंट याद हो जाएंगी, ठीक है। सिर्फ एग्जाम तक याद करना है, मेंस तक याद करना है, फिर इंटरव्यू तक याद करना है, उसके बाद भूल जाना है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई नहीं पूछेगा आपसे, ठीक है, हरिशंकर परसाई जी के बारे में या फिर भवानी प्रसाद मिश्र जी के बारे में। अब नेक्स्ट जो है आप देखिए गजानन माधव मुक्तिबोध जी, अब इन्होंने दो तीन और रचनाएं लिखी, जैसे चांद का मुंह टेढ़ा है, मैंने पढ़ाया था आपको, काठ पे सपना, काठ का सपना, तो ये एक हो गया। Then next one is Keshav Das, Keshav Das ji ने रसिक प्रिया और कवि प्रिया लिखी थी। तो राइट गाइस, इस तरीके से आप देखिए ना क्वेश्चंस आ रहे हैं, ये हमने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, आप लोग भी जानते हो मैंने पढ़ाया है, राइट। या फिर कोई फेमस पर्सनालिटी है वो किसी जनजाति से बिलोंग करती है, या फिर वो फेमस पर्सनालिटी है जो किसी पर्टिकुलर कला से बिलोंग करती है, तो MPPSC use to ask this question. तो पर्सनालिटी बेस्ड क्वेश्चन जितने हो सकते हैं प्लीज सॉल्व करिएगा। जैसे you can see this question जो 2021 में पूछा गया था कि राम सहाय पांडे जी जो हैं वो किस फोक डांस आर्ट से रिलेटेड हैं, और ये काय से रिलेटेड है, राई, राई, राई करके एक डांस होता है, फोक आर्ट होता है, राइट। तो राम सहाय पांडे जी उससे रिलेटेड है। अब जनरली ये जो क्वेश्चंस पूछते हैं ना, जैसे किसी को पद्मश्री मिला, या किसी को मान के चलो भारत रत्न मिल गया, या कोई अवार्ड मिल गया, या कालिदास सम्मान मिल गया, या अशोक, मतलब कोई भी सम्मान मिल गया, और वो बंदा मध्य प्रदेश का है, इंडिया लेवल पे भी उसको रिकॉग्निशन मिल रहा है, तो गाइस मालूम है ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, समझ रहे हो आप लोग, ऐसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, तो इनको आपको बहुत ध्यान देना पड़ेगा, समझ पा रहे हो ना, इन पे थोड़ी सी नजर रखिएगा, ठीक है, पर्सनालिटी बेस्ड क्वेश्चन पे। अब जैसे ये देखिए पर्सनालिटी बेस्ड क्वेश्चन एक और पूछा गया कि दुर्गा बाई व्याम जी जो है वो काय के ट्राइबल आर्ट से रिलेटेड है, ट्राइबल आर्ट कौन सा वाला फॉलो करती हैं, कौन जी, दुर्गाबाई व्याम जी। अब ये कौन सा ट्राइबल आर्ट फॉलो करती है, तो ये गोंड ट्रेडिशन से रिलेटेड है। अब ये क्यों पूछा गया, क्योंकि इनको पद्मश्री मिला था आई थिंक 2020 में, राइट। पद्मश्री मिल गया तो ये फेमस हो गई, अब फेमस हो गई तो इन पे क्वेश्चन पूछ लिया गया, राइट। तो हमें थोड़ा सा स्मार्ट स्ट्रेटेजी भी अपनानी है। तो मध्य प्रदेश में इतनी सारी जनसंख्या है, इतने सारे एक्टर भी हैं, एक्ट्रेस भी हैं, कितने पढ़ोगे तुम लोग बताओ? हाँ जी, है कि नहीं? इसलिए थोड़ा सा दिमाग भी लगाना पड़ेगा। ऐसे एक और नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, जैसे आप देखिए मैंने बताया ना प्रोडक्ट बेस्ड क्वेश्चन आ जाते हैं कि एमपी में कौन सा क्षेत्र किस चीज के लिए फेमस है। झाबुआ से कड़कनाथ मिलता है तो ये हमें मालूम है, चंदेरी की साड़ी अशोकनगर में मिलती है हमें मालूम है। तो इस तरह से और भी प्रोडक्ट्स हैं, राइट, जो भोपाल जिस चीज के लिए फेमस है, इंदौर किसी चीज के लिए फेमस है, कोई क्षेत्र है जो लेदर प्रोडक्ट्स के लिए फेमस है। तो इन पे तुम लोग जितना मैं, मैं पढ़ा सकता था मैंने पढ़ाने की कोशिश करी है, लेकिन कई क्वेश्चंस इस पे भी आ सकते हैं। जैसे आप देखिए ये जो है बालाघाट है, अब यहाँ पे डायरेक्ट जो क्वेश्चन आ रहा है ना बालाघाट कोडो कुकटी से रिलेटेड, अब ये कई जगहों पे मिलेगी नहीं, किताबों में नहीं मिलेगा। अब इस जगहों पे आपको क्या करना पड़ेगा जी, इस जगह पर गाइस आप लोगों को कहीं ना कहीं गैस लगाना पड़ेगा। गैस, ये वाला गैस की बात नहीं कर रहा हूं मैं, ठीक है, यहाँ पे हमें माइंड से गैस लगाना पड़ेगा, ठीक है। अब गैस कैसे, जैसे बालाघाट है तो ये कोडो कुकटी नहीं मालूम, चलो छोड़ दो। बैतूल जो है गाइस, बैतूल जो है टीक वुड, अब ये बैतूल जो है टीक वुड के लिए सही में फेमस है, क्योंकि ये क्षेत्र क्या है, ट्राइबल क्षेत्र भी है, होशंगाबाद भी है पास में, मतलब आप देख रहे हो ना, तो इसलिए आप इमेजिन करो कि यहाँ पे भाई जंगल वंगल बहुत ज्यादा होगा, तो यहाँ पे टीक वुड तो मिलेगी, मतलब ऑब्वियस सी बात है टीक वुड तो यहाँ पे मिल सकती है। तो सेकंड का सी हमने देख लिया, सेकंड का सी देख लिया। अब इसके अलावा कहीं पे सी दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, आंसर हो गया डी। ये यूपीएससी टाइप के क्वेश्चंस हैं, एलिमिनेशन। और गाइस ये क्वेश्चन अभी आना चालू है पिछले साल, मैं गारंटी दे रहा हूं इस बार का लेवल थोड़ा सा और ऊपर रहेगा। यूपीएससी जिस तरह से क्वेश्चंस पूछता था उस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे 101%, ठीक है। पहले के जो वन लाइनर क्वेश्चंस थे ना, उनका एक मतलब बोल सकता हूं कि एक लिमिटेशंस अब, अब धीरे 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 उनको कम करेंगे, और mppsc थोड़े इस तरीके के जो क्वेश्चंस है ना थोड़े से ट्रिकी वो बनाना चालू करेगा। जैसे आप देखिए ये खरगोन है, अब खरगोन चिली प्रोडक्ट के लिए काफी फेमस है, है कि नहीं है। And last one is Narsinghpur, ये जो है ना ये याद रखना, ये तो हम लोग जानते भी हैं, स्प्लिट पिजन जिसको तुअर दाल या जैगरी, जैगरी के लिए भी नरसिंहपुर फेमस है, ठीक है, वहां पे काफी सारी इंडस्ट्रीज लोकेटेड है। तो ये देख लिया। Now next question, again they asked one more question, misl, misl से रिलेटेड है। जैसे आप लोगों ने सिख पढ़ा है, सिख ये रैंडम क्वेश्चन है लेकिन है आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड, क्योंकि ये भी पर्सनालिटी बेस्ड क्वेश्चन है। जैसे रंजीत सिंह जी हैं, अब वो सिख थे, लेकिन ये कौन सी मिसल से बिलोंग करते हैं? मिसल मतलब जैसे मैं एक कम्युनिटी, पर्टिकुलर कम्युनिटी से बिलोंग करता हूं, जैसे मान के चलो दर्जी या नामदेव हो गए हम लोग, ठीक है, या फिर प्रखर जी जो है वो पर्टिकुलर कम्युनिटी से बिलोंग कर रहे हैं, राइट। बट हमारे यहाँ जो देखने को मिलेगा ना जी, इस तरीके की कम्युनिटीज देखी जाती है, तो सिख में ये कौन सी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं? सुकर चकिया मिसल से। तो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है, you can see this question also. Then next question देखिए, फिर से mppsc ने आर्ट और हिस्ट्री, मैं सच बता रहा हूं, अगर आप लोग एमपी हिस्ट्री में आर्ट एंड कल्चर को बहुत अच्छे से तैयार करोगे ना, आपका प्रीलिम्स निकल जाएगा।
एमपी हिस्ट्री में आप मेडाइवल पे जाओगे, इंपॉर्टेंट है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन क्वेश्चंस कितने आ रहे हैं पहले ये भी तो देखो, क्वेश्चंस कितने आ रहे हैं, ठीक है। अगर वो क्वेश्चंस आ रहे हैं तो क्या आप वो सॉल्व कर पा रहे हो, ठीक है। सॉल्व नहीं कर पा रहे हो तो उस पर ध्यान दो, लेकिन पर्टिकुलर लिमिट के बाद पहले अपना जो कॉस्ट बेनिफिट है इसको देखो, इसको देखने के बाद आप उस तरफ थोड़ा सा झुकना चालू करोगे ना तो बहुत अच्छा रहेगा। अभी ये जो आपके पास एक दो महीना बचा हुआ है, एक डेढ़ महीने में अपना जो कंफर्ट जोन है उसमें तुम इतने अच्छे परिपक्व हो जाओ कि एटलीस्ट 70 प्लस क्वेश्चन तुम्हारे किसी भी कंडीशन में सॉल्व होने, 70 प्लस। फिर आप लोग उठेंगे और एक्स्ट्रा पढ़ने के बाद 80 तक पहुंचेंगे। पहले 70 के बारे में सोचो। तुम लोग करते क्या हो ना, तुम्हारे आ रहे हैं नंबर 50 और तुम तैयारी कर रहे हो वो 5 क्वेश्चंस को लेकर जिसमें तुम अपना मैक्सिमम टाइम ऑलमोस्ट 70% टाइम जो है इंपॉर्टेंट टाइम वो सिर्फ 5 क्वेश्चंस पे दे रहे हो। तुम जो 30% टाइम दे रहे हो 15 क्वेश्चन वाले एरिया में, वहां पर तुम्हारा टाइम कहीं ना कहीं बढ़ा देना चाहिए, मतलब 70% टाइम उस, उस इस एरिया को दो ना आप लोग, राइट। तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। जैसे अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, In which city of Madhya Pradesh Indira Gandhi Tribal University is located? Amarkantak. ऐसी प्रीवियस ईयर भी mppsc ने पूछा था कि भोपाल में जैसे जो स्टेडियम है, स्टेडियम है आई थिंक टाट्या टोपे स्टेडियम, उस पर भी क्वेश्चन आया है। एक ऐशबाग स्टेडियम है, ये भी भोपाल में लोकेटेड है, तो इस पे भी क्वेश्चन आया है। तो ये एरिया बेस्ड, जैसे मानव संग्रहालय वो कहाँ पर है, भोपाल में। ट्राइबल म्यूजियम कहाँ पर है, ये भी भोपाल में। तो इस टाइप के क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। जंतर मंतर कहाँ है, तो उज्जैन में है, ठीक है। उज्जैन किस नदी के किनारे है, शिप्रा नदी के किनारे। तो इस टाइप के क्वेश्चंस जो होते हैं ना रीजन वाइज, ये भी पूछ लिए जाते हैं। तो इतना समझ में आया कि नहीं आया? देखो गाइस, आप लोगों को मेरा ये मानना था कि पहले आप लोगों को ये बता दूं कि mppsc किस तरीके का अप्रोच रख रहा है। एज यूजुअल जितनी बार मैंने आपको पढ़ाया, मैंने हर बार यही बोला है, if you are working without plan it means you are planning to fail. इसलिए सबसे पहले आप लोग प्लान करना चालू करिए कि आप लोगों को करना क्या है, राइट, तैयारी कैसे करनी है, ठीक है, जो आप पढ़ रहे हो उसका अप्रोच क्या होना चाहिए, राइट। इस पे कोई भी डाउट हो तो बताइए। यस, नो डाउट्स। पीयूष समझ में आया, समी समझ में आया, तनु, वर्षा, अदिति, चलिए आ गया ना। So guys, now we move on to the next series of MP का हिस्ट्री। 1857 के स्ट्रगल के बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया था। Famous personalities of 1857 also I have taught you, right. अब हम लोग एमपी के अंदर कितने सारे मूवमेंट्स हो रहे थे, now I am going to talk about that, right. It's very interesting area. Congress के बारे में आप लोग जानते हैं, Indian National Congress very famous organisation at the pan India level, at the India level, right. और उसका कहीं ना कहीं एमपी पर भी तो।
एमपी पर भी तो कहीं ना कहीं आप एक नोटिस करेंगे कि एमपी पर भी उसका एक इन्फ्लुएंस था, क्योंकि एमपी जो एरिया था उस टाइम पे मध्य प्रदेश नहीं था, उस टाइम पे हम लोग सेंट्रल इंडियन प्रोविंस बोलते हैं and this particular region was very big, part of the Uttar Pradesh was also the part of this, right. MP तो था ही था, उसके अलावा भी इर्द गिर्द के एरिया थे ना। अगर इंडिया है तो ऑलमोस्ट आप देखेंगे जी बीच का पूरा पोर्शन सेंट्रल इंडियन प्रोविंस में काउंट होता था, राइट। तो जब हम लोग पढ़ना चालू करे थे 1857 के बाद कई सारी ऑर्गेनाइजेशंस आई थी, तो मैंने आपको बताया था कि कांग्रेस सेशंस भी काफी इंपॉर्टेंट है। और जब जब कांग्रेस ने कुछ काम करा, जैसे पैन इंडिया लेवल पे अगर खिलाफत मूवमेंट चल रहा है तो उसका इन्फ्लुएंस एमपी में क्या देखने को मिल रहा है, एमपी में कौन कौन सी फेमस पर्सनालिटीज थी जो चरण पादुका मसाकर से रिलेटेड थी, है ना। जलियांवाला अगर किसी पर्टिकुलर क्षेत्र में हुआ था या फिर सॉल्ट सत्याग्रह हुआ था, तो क्या सॉल्ट सत्याग्रह ग्रह जैसी ही चीज हमारे मध्य प्रदेश में भी देखने को मिली थी या नहीं, राइट। इस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। Now moving on to the Congress वाले सेशंस, यहां पर आप देखेंगे 1886 में कलकत्ता सेशन होता है, 1886 में कलकत्ता सेशन होता है, आप समझ रहे हो, 1886 में। अब ये सेशंस आप लोगों को जब मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री पढ़ा होगा तब आप लोगों ने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो उसको पढ़ लीजिएगा कैसे कैसे सेशन हुए। अगर मैं पढ़ाने बैठ गया ना कांग्रेस के बारे में कि भाई कांग्रेस से रिलेटेड कौन कौन सी थ्योरीज थी, सेफ्टी वाल्व थ्योरी क्या थी, ड्रेन ऑफ वेल्थ वाली थ्योरी क्या थी, तो ये सब में काफी टाइम कंज्यूमिंग होगा। तो एमपी स्पेसिफिक अगर हम देखें तो 1886 में कलकत्ता सेशन होता है और इसको प्रिसाइड करा गया था नारोजी साहब जी के द्वारा। नारोजी साहब जी ने ड्रेन ऑफ वेल्थ की बात करी थी। अब कई सारे लोग थे जो पार्टिसिपेट कर रहे थे, जैसे आप देखिए ये नाम पूछे जा सकते हैं, बापूराव, then Gangadhar Chitnis ji, then Abdul Aziz ji, ये सारे के सारे लोग जो थे सेंट्रल प्रोविंस में पार्टिसिपेट कर रहे थे, मतलब उस टाइम पे, समझ रहे हो। तो उस टाइम पे जब मीटिंग हो रही थी और मीटिंग के हेड कौन थे जी, दादा भाई नारोजी जी, तब ये सारे के सारे लोग पार्टिसिपेट कर रहे थे। तो आपसे ये पूछा जा सकता है, क्वेश्चन समझो, क्वेश्चन क्या आएगा कि गंगाधर चिटनिस जी और अब्दुल अजीज जी ये काय से रिलेटेड थे, क्या ये 1857 के स्ट्रगल से रिलेटेड थे? नहीं, ये रिलेटेड थे कलकत्ता सेशन 1886 से। आई बात समझ में? अच्छा, कलकत्ता सेशन 1886 में मेन लीडर कौन थे? तो नारोजी थे, राइट, ये आप याद रखें। दूसरा, नागपुर में जब सेशन हुआ था 1890, अभी थोड़ा सा और डेप्थ में पढ़ेंगे, डोंट वरी। नागपुर में जब सेशन हुआ था 1891 में, तो उसके जो मेन प्रेसिडेंट थे वो हमें मालूम है जी आनंद चार्लू जी। क्यों मालूम होना चाहिए? क्योंकि जब ये सेशन हुआ था तो मध्य प्रदेश में जो सेंट्रल प्रोविंस वाला क्षेत्र हो गया, मालवा वाला क्षेत्र हो गया, यहां पर भी Ganpati festival, Shivaji festival allow करे गए थे, राइट। तो हमारे पूरे मध्य प्रदेश में Ganpati and Shivaji festivals allow करे गए थे। कौन से सेशन के द्वारा या कौन से ईयर में या फिर उस टाइम पे कौन प्रेसिडेंट था, तो आनंद चार्लू जी थे। 1891 में नागपुर का सेशन हुआ था और हमारे मध्य प्रदेश में शिवाजी और गणपति जी फेस्टिवल को सेलिब्रेट करने के लिए परमिशन दे दी गई थी। बस इतना ही याद रखना है।
आई बात समझ में? इस पे इवन क्वेश्चंस भी ऐसे बन सकते हैं। आप लोगों ने क्वेश्चंस हालांकि एज यूजुअल लिखे के भेजे नहीं है, शायद एक दो आए हैं, है ना, एक दो क्वेश्चंस आए हैं, मैंने देखा है आंसर्स आए हैं, राइट। तो I will discuss about it also, don't worry. लेकिन अभी आप समझोगे क्वेश्चंस कैसे आएगा गाइस। जैसे Congress session related to Madhya Pradesh, direct question आएगा इसी पे कि how many Congress sessions were there जो डायरेक्टली एमपी को इन्फ्लुएंस कर रहे थे। पांच मार्कर में अभी आ सकता है, इलेवन मार्कर में भी आ सकता है, राइट। देन नेक्स्ट जो सेशन हुआ लाहौर सेशन, ठीक है, उस टाइम पे भी नारोजी साहब थे प्रेसिडेंट। दादा भाई नारोजी गुजरात से बिलोंग करते हैं, लेकिन 1893 का जब लाहौर सेशन हुआ था ना, तो इसमें फ्लैग होइस्टिंग से रिलेटेड मध्य प्रदेश में काफी सारी गतिविधियां हुई, राइट। तो ये इसलिए ये सेशन भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट जैसे आप देखेंगे सेशन हुआ था त्रिपुरा। अब त्रिपुरा सेशन पे MPPSC asked question, not only MPPSC even UPSC asked question कि जो त्रिपुरी सेशन, त्रिपुरा बोल दिया उन्होंने, त्रिपुरी सेशन था, ये क्षेत्र कहाँ का है? जबलपुर का है। पहली चीज याद रखना, जबलपुर में है त्रिपुरी, राइट। उस टाइम पर ये सेशन कब हुआ था? 1939 लिखा हुआ है, 1939, है ना। और इसमें जो प्रेसिडेंट थे सुभाष चंद्र बोस जी थे, ये अपन को याद रखना है, सुभाष चंद्र बोस जी उस टाइम पे प्रेसिडेंट थे। अब इसकी खास बात क्या है, ये एक मात्र सेशन था मध्य प्रदेश में जो हुआ था, मतलब इतने सारे इंडियन नेशनल कांग्रेस के सेशंस हुए थे, but this was the only session guys जो मध्य प्रदेश में देखने को मिला था। That is why this session is very important, right. Now Subhash Chandra Bose ji ने रिजाइन कर दिया था और इस सेशन के चलते आपको याद होगा कि गांधी जी ने सुभाष चंद्र बोस, मतलब गांधी जी एक्चुअली उतना ज्यादा मतलब प्रभावित नहीं थे सुभाष चंद्र बोस जी की आइडियोलॉजी से, बिकॉज सुभाष चंद्र बोस जी समवॉट मैं बोल सकता हूं कि थोड़े से एक्सट्रीमिस्ट साइड थे, राइट, समझ रहे हो ना। तो इसलिए गांधी प्रभावित नहीं थे सुभाष चंद्र बोस जी थे। तो उन्होंने कहा कि यार सुभाष चंद्र बोस जी को तो नहीं बनाना चाहिए, और गांधी ने ये स्टेटमेंट दे दिया था कि अगर कोई और जीता या सुभाष जीते, मेरा खुद का एक पट्टाभी सीतारामैया जीते, अगर मेरा खुद का कैंडिडेट नहीं जीतता है तो फिर मतलब ये मेरी पर्सनल हार है। तो सुभाष चंद्र बोस जी को ऐसा लगा कि यार गांधी जी इतनी फेमस पर्सनालिटी, वो मेरे को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, तो मेरा एक प्रेसिडेंट बने रहना कहीं ना कहीं सही नहीं है। तो बाद में इसका जो नेक्स्ट सेशन हुआ था उस टाइम पे भी सुभाष चंद्र बोस जी काफी पॉपुलर थे, लेकिन फिर वो सेशन नहीं हुआ, राइट। तो इस तरीके की बातें जो है करी गई थी। खैर that's all about the Congress sessions के बारे में मैंने थोड़ा बहुत आपको एक इंट्रोडक्शन दे दिया है। अब थोड़ा सा और डेप्थ में पढ़ेंगे, जस्ट चिल। अब देखिए अगर हम मध्य प्रदेश की हिस्ट्री के बारे में बात करें 1900 से 1947 तक, तो आप लोग जानते हैं जी कि 1907 के करीब में, में एक रेवोल्यूशनरी पार्टी थी। अब रेवोल्यूशनरी जो पार्टी थी ये फॉर्म कहाँ करी गई थी, तो याद रख लेना जबलपुर में। इस पे क्वेश्चन नहीं आएगा क्यों स्टैब्लिश करी गई थी, क्योंकि देखो रिवॉल्ट्स हमारे मध्य प्रदेश में बहुत ज्यादा देखने को मिल रहे थे, पहली चीज, ठीक है। फिर 1908 में एक प्रोविंशियल सेशन होता है कांग्रेस का, जो ऑर्गेनाइज करा गया था जबलपुर में, ठीक है। और इस सेशन के जो मेन लीडर थे वो करता धरता हम बोले पंडित रविशंकर जी थे। अब ये जो सेशन प्रोविजनल, प्रोविंशियल मतलब एक छोटे लेवल का सेशन हुआ, और इसके जो मेन लीडर थे जी रविशंकर जी थे। अब रविशंकर जो शुक्ला जी थे वो क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये हमारे मध्य प्रदेश के सीएम भी आने वाले समय में बने थे। और ये बंदा जो था या ये पर्सनैलिटी जो थे कहां से बिलोंग करते हैं जी, सागर से।
सागर, सागर, राइट, सागर से बिलोंग करते हैं। अब रव-, सिर्फ और सिर्फ रविशंकर शुक्ला जी ही नहीं थे, राघवेंद्र सिंह जी भी थे जिन्होंने कंट्रीब्यूट करा था। नेक्स्ट, आप लोग जानते हैं रॉलेट एक्ट हुआ था। रॉलेट एक्ट आप लोग जानते हो? आज के समय में भी क्या रॉलेट एक्ट लगता है, कोई बताएगा मेरे को? Yes, anyone please tell me, क्या आज के समय में भी रॉलेट एक्ट लगता है? Guys please tell me fast fast, I want to see your answers. Yes, Rowlatt Act काय के लिए फेमस है, बताइए बताइए, प्लीज टेल। नहीं मालूम, तुम लोग आंसर नहीं दे रहे हो। देखो मैं बता देता हूँ, इंडियन नेशनल कांग्रेस जब चल रहा था ना, तो उस टाइम पे क्या होता है कि रॉलेट एक्ट पास करा गया था ब्रिटिशर्स के द्वारा। एक बंदा था जिसका नाम था सिडनी रॉलेट, ये जो बंदा है ना सिडनी रॉलेट था। और ये जो बंदा था ये एक ऐसा बंदा था, इसका ये मन कर रहा था कि यार जितने लोग बाहर रोड पे निकल रहे हैं इन सबको पकड़ के मारा जाए, समझ रहे हो, तो पकड़ के मारा जाए। अब मारेगा तो कहीं ना कहीं वकील करेगा, कहीं ना कहीं दलील पेश करेगा, राइट। तो किसी भी प्रकार के वकील की जरूरत नहीं है, किसी भी प्रकार की दलील की जरूरत नहीं है, किसी भी प्रकार की अपील की जरूरत नहीं होनी चाहिए, मतलब वो जस्टिस कोर्ट के पास भी नहीं जा सकता। तो ये इसलिए सिडनी रॉलेट ने पास करा था कि जो हमारे यहाँ रेवोल्यूशनरीज थे उनको पकड़ा जाए, पकड़ के बंद करा जाए, उनको कंबल कुटाई के नहीं करना है, कंबल कुटाई तो प्यार वाली होती है, कि अच्छे तरीके से सुताई करनी है, ठीक है, ताकि उनकी जो रेवोल्यूशनरी जो बिल्कुल उनमें घुसा हुआ है ना वो निकल जाए। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब लोग क्या हुए जी, रोड पर आ गए, उन्होंने कहा कि नहीं, से नो टू रॉलेट एक्ट। उन्होंने कहा कि ये तो ब्लैक एक्ट है, ये तो कहीं ना कहीं गलत है। यस वर्षा, क्या लिखा हुआ है सर? प्रिवेंटिव डिटेंशन, बिल्कुल सही है। जो आज के समय में जो प्रिवेंटिव डिटेंशन है ना, वो रॉलेट एक्ट से काफी ज्यादा रिलेटेड ही है। प्रिवेंटिव डिटेंशन में भी यही होता है कि आप किसी बंदे को पकड़ लेते हो किस तर्ज पे कि भाई ये प्रिवेंट कर रहे हैं हम, तो डिटेंशन जो है ना हम उसको प्रिवेंट कर रहे हैं इस तर्ज पे, right. Now moving on to the MP में क्या हुआ, तो देखो जैसे रॉलेट एक्ट वहां पर देखने को मिला तो हमारे मध्य प्रदेश में भी होम रूल मूवमेंट स्टार्ट हुआ, जैसे इंडिया लेवल पे हुआ। It was started at the national level in the year 1915-16। अब होम रूल मूवमेंट जो था स्टार्ट हमारे मध्य प्रदेश में कहां से होता है, वो जबलपुर से होता है, ठीक है। अब उस टाइम पे डिमांड क्या थी, तो जो डिमांड थी ना उस टाइम पे डोमिनियन स्टेटस को लेकर, क्योंकि डोमिनियन स्टेटस मतलब हम लोग खुद का डोमिनियन स्टैब्लिश करें कि हमारा डोमिनेंस काफी ज्यादा हो, ठीक है। यहाँ पर पूर्ण सत्याग्रह की बात नहीं हो रही, सिर्फ डोमिनियन स्टेटस की बात हो रही है, राइट। पहले हम लोग यही डिमांड कर रहे थे। फिर मार्च 1919 में ये डोमिनियन स्टेटस का जो मूड था बहुत ज्यादा पीक पकड़ने लगा ना, तो रॉलेट एक्ट पास करा गया था। एंड द प्रोविंशियल जो पॉलिटिकल काउंसिल था खंडवा में स्टैब्लिश करा गया, खंडवा मध्य प्रदेश का क्षेत्र है। एंड रॉलेट एक्ट के अगेंस्ट में हमारे यहाँ जो प्रोविंशियल पॉलिटिकल काउंसिल बना था, इन्होंने धरना रखा था। That is the main reason this Khandwa क्षेत्र इज इंपॉर्टेंट, राइट। एंड ये जो सेशन हमारे मध्य प्रदेश में खंडवा में हुआ था, इसको दादा साहेब करके बंदा था, दादा साहेब ही नाम मैंने देखा था। तो दादा साहेब, इनका पूरा नाम जो था ना जी, पंसारे, दादा साहेब पंसारे करके नाम था, ठीक है। ऐसे करके देख लेना एक बार इनका पूरा नाम क्या था। तो ये खंडवा से रिलेटेड थे और इन्होंने लीड करा था। That's all, that's all what you need to remember, right. अब देखिए हम बात करते हैं इंडियन नेशनल मूवमेंट्स के कई सारे इवेंट्स हुए थे, जैसे गांधी जी ने करे थे। अब आप लोग जानते होंगे केक खाया था गांधी जी ने, C A K E S, cake खाया था गांधी जी ने। केक कैसे? सबसे पहले गांधी ने चंपारण मूवमेंट करा था, चंपारण, ठीक है। फिर ए से Ahmedabad mill strike, Ahmedabad mill strike. Then K से हो गया जी खेड़ा सत्याग्रह, खेड़ा सत्याग्रह गांधी जी के द्वारा करा गया था, राइट। अब ई से कुछ नहीं है। देन फिर बाद में आता है Rowlatt Act, Rowlatt, Sydney Rowlatt, Rowlatt Act भी देखने को मिला, राइट। तो इस तरीके से गांधी जी के ये कुछ मूवमेंट्स थे। अब हालांकि और भी चीजें थी, जैसे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट हो गया, खिलाफत मूवमेंट हो गया, देन, देन इंडिविजुअल सत्याग्रह हो गया, देन क्विट इंडिया मूवमेंट हो गया। तो ये सारे के सारे गांधी जी इसके लीडर थे गाइस, समझ रहे हैं आप लोग, ठीक है। ये सारे के सारे मूवमेंट में गांधी जी ने बहुत बड़ा रोल प्ले करा। देन और भी सत्याग्रह हुई मध्य प्रदेश में, लाइक दी फ्लैग सत्याग्रह, लाइक दी, uh, जंगल सत्याग्रह, लाइक दी सॉल्ट सत्याग्रह। अब सॉल्ट सत्याग्रह पे भी क्वेश्चन आया था भाई कि कहां से स्टार्ट करी गई थी, क्यों करी गई थी। सॉल्ट सत्याग्रह सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट बोला जाता है या नॉन कॉपरेशन मूवमेंट बोला जाता है, राइट। तो इनके बारे में थोड़ा थोड़ा पढ़ेंगे हम लोग। देन और भी कई सारे मूवमेंट जो हमारे मध्य प्रदेश में हुए थे, इस पे क्वेश्चन थ्री मार्कर फाइव मार्कर्स बनते हैं, जैसे कि स्लॉटर हाउस मूवमेंट मध्य प्रदेश में हुआ था। देन पंजाब मेल मसाकर हुआ था, पंजाब मेल जो थी भाई वो उसको जला दिया गया था एंड ऑल, तो वो मसाकर हुआ था। फिर चरण पादुका मसाकर, इसको छोटा जलियांवाला बाग भी कहा जाता है, राइट। देन मजान शूटिंग हुआ, छिचली इंसिडेंट हुआ, ऐसे करके इंदौर सराफा बाजार में भी काफी सारे मूवमेंट हुए एंड ऑल। तो इस तरीके के मूवमेंट देखने को मिले। इतना समझ में आया? एक एक करके अब हम लोग पढ़ेंगे। Yes, any doubt till here? Yes guys, please tell me if you have any doubt. Piyush समझ में आ रहा है? Upasana ji, Honey, Kritika, previous year previous classes आप लोगों ने करी है ना पूरा? Yes, okay, no doubts, very good. देखिए अब देखिए एक एक करके हम थोड़ा बहुत मूवमेंट के बारे में पढ़ेंगे, जैसे खिलाफत मूवमेंट। अब देखो खिलाफत मूवमेंट को इतने इजी वे में समझो, जैसे खिलाफत जो मूवमेंट हुआ था ना, वह ये था, माहौल इतना सा था बस कि खलीफा थे कहां पे जी, इमेजिन करो आप लोग क्या कर रहे हो भाई, मूवी के डायरेक्टर हो। अब आप इमेजिन करो कि आपके सामने पूरी हिस्ट्री फिल्म पे चल रही है, पर्दे पे चल रही है, राइट। तो खलीफा करके बंदा था, खलीफा, खलीफा कौन थे जी? सुल्तान। सुल्तान जो थे खलीफा, वो टर्की के थे।
अब पूरी की पूरी मुस्लिम कम्युनिटी जो हमारे पूरे भारत में है या पूरे वर्ल्ड लेवल पर है, वो उसको बहुत बड़ा मानती थी। ये मान के चलो उनको बहुत बड़ा मानती थी, मतलब वो हमारे हीरो हैं, राइट। यही हुआ, ठीक है। इनको माना गया था कि यही जो है सुल्तान जी जो है टर्की के, ये बहुत बड़े लीडर हैं, मतलब खलीफा हैं, या फिर इसको इंग्लिश में कैलिफेट भी बोलते हैं, कैलिफेट, कैलिफेट का टाइटल दिया गया था। अब ये जो कैलिफेट का टाइटल दिया गया था इस बंदे को, ये रूल कर रहा था, लेकिन ब्रिटिशर्स ने क्या करा जी, इनको पकड़ के बहुत मारा और इनका पूरा का पूरा जो टर्की क्षेत्र था वो उन्होंने अपने कब्जे में ले लिया। अब जो हमारे भारत के जो मुस्लिम लोग थे ना, और भारत के ही नहीं वर्ल्ड लेवल पे और भी जो मुस्लिम लोग थे ना, वो ब्रिटिशर से चिढ़ना चालू कर दिए, ठीक है, कर लिए। और इसी टाइम पे गांधी को समझ में आ गया कि हाँ यार हमें इनकी भी मेजोरिटी चाहिए, क्योंकि देखो भारत एक ऐसा देश है जिसमें मुस्लिम कम्युनिटी सेकंड हाईएस्ट है, राइट, और उनका भी एक मतलब बोल सकते हैं ना, उनका भी तो एक स्टैंड है और उनको भी साथ लेके चलना है, राइट। तो सिचुएशन कुछ ऐसी बनी और हमारे इंडिया में गांधी जी ने मुस्लिम्स के साथ मिलकर एक मूवमेंट लॉन्च करा जिसको हम बोलते हैं खिलाफत मूवमेंट। बस इतना समझ लो। अब चूंकि ये इंडिया लेवल पे चला तो मध्य प्रदेश में भी इसका कुछ ना कुछ रहा होगा। अब क्या रहा है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जो मेन लीडर थे वो थे अली बंधु भारत देश में, लेकिन हमारे मध्य प्रदेश में जो मेन लीडर थे वो थे खान अब्दुल गफ्फार खान, जिनको फ्रंटायर गांधी भी कहा जाता है, राइट। किताबों में यही लिखा हुआ है गाइस, बस इतना ही पढ़ोगे सफिशिएंट है। खान अब्दुल गफ्फार खान, फ्रंटियर गांधी भी इनको कहा जाता है, राइट। और हाँ, एक और चीज बता देता हूँ, ये पहला बंदा था जो पहला आउटसाइडर था जिसको हम लोगों ने, भारत ने आजादी के बाद भारत रत्न से नवाजा गया, right. Not from India but outside India, from Pakistan, जिनको हमने भारत रत्न दिया गया। इसलिए भी दिया था कि हम लोग पीस और प्रॉस्पेरिटी मेंटेन कर सकें आजादी के बाद, लेकिन पाकिस्तान तो पाकिस्तान है भाई, देखिए पूंछ कभी टेढ़ी <laughs> रहती, कितना ही पुंगी में डाल दो सीधी नहीं होगी, तो ऐसी स्थिति इनकी। खैर अब हम देखें जी, मूवमेंट जब चला ना तो हमारे जबलपुर में म्युनिसिपैलिटी की जो बिल्डिंग थी, आप लोगों ने नाम सुना होगा, तो बहुत फेमस है, वहां पे इन्होंने फ्लैग व्लैग लहरा दिया और फिर ये मूवमेंट को लेकर हमारे इंडिया में माहौल खिंचता रहा। खैर अब हम बात करते हैं non cooperation movement. Now non cooperation movement guys, ये जो मूवमेंट है पूरे भारत में चला और मेन लीडर कौन थे जी? ऐनक पहने लाठी पकड़े चलते थे वो शान से, राइट, गांधी जी, वंदे मातरम वंदे मातरम, right. So that was this guy. और मध्य प्रदेश में कई सारे लोग थे, स्पेसिफिकली अगर हम बात करें सीहोर की, सीहोर की, तो सीहोर में एक बंदा था जिसका नाम था जी प्रभाकर दुंदीराज, प्रभाकर राज दुंदीराज, दुंदीराज जी, प्रभाकर दुंदीराज जी जो थे ये सीहोर के कोतवाल में, कोतवाल मींस पुलिस स्टेशन, उसके इर्द गिर्द इकट्ठे हुए, कई सारे लोगों को इकट्ठा करा और इन्होंने कपड़े वपड़े कुछ करके जला दिए। तो वहीं पे इन्होंने कहा कि होली का दहन हो गई, ब्रिटिशर्स आ जाओ देख लो होली का दहन हमारे यहाँ इस तरीके से होती है और तुम्हारे कपड़े जला देते हैं हम लोग। तो इस तरीके से होली को इन्होंने इंपॉर्टेंस देना चालू करी। And this famous incident is also called as the Holi of foreign clothes. Then next one, Madhya Pradesh के झाबुआ क्षेत्र में, मध्य प्रदेश के रतलाम क्षेत्र में भी दो लीडर थे जो बहुत फेमस रहे और इन्होंने भी फॉरेन क्लोथ्स को जलाया, राइट। जैसे कि आप देखेंगे जी उमर खान, क्या जी उमर खान, Umar Khan ji guys, then master Lal Chandra ji, master Lal Chandra, right. ये जो दो बंदे थे वो काफी ज्यादा फेमस थे। तो हमारे मध्य प्रदेश के झाबुआ एज वेल एज रतलाम क्षेत्र में आपको ये देखने को मिलेगा। नॉट ओनली दैट, और भी कई सारी फेमस पर्सनालिटीज थी, like you can see here Dwarka Prasad Mishra ji, Dwarka Prasad Mishra ji. उनके अलावा भी आप देखेंगे जी Makhanlal Chaturvedi ji, not only that Subhadra Kumari Chauhan ji, ये भी मध्य प्रदेश के उस टाइम के जो मूवमेंट्स चल रहे थे उसमें पार्टिसिपेट करे थे। तो बस इतना ही याद रखना, झाबुआ रतलाम में भी हमारे इंडिया में कुछ कुछ देखने को मिला, ठीक है, क्लियर हुआ। अब देखिए नेक्स्ट जो मूवमेंट था वो था जी स्लॉटर हाउस मूवमेंट। अब स्लॉटर हाउस मूवमेंट होता क्या है? स्लॉटर का मतलब क्या होता है ये बताओ पहले। स्लॉटर का मतलब क्या होता है? स्लॉटर का मतलब होता है, क्या होता है बताओ? हाँ जी, आप लोगों ने स्लॉटर हाउस मीट मटन लेने जाते हैं ना, जानवरों को मारा जाता है, कुछ बचू कर खाना क्या बोलते हैं उसे, राइट। तो स्लॉटर हाउस मूवमेंट हमारे इंडिया में चला। हो क्या रहा था, रतोना करके सागर में जगह थी, वहां पर ब्रिटिशर्स चाह रहे थे कि स्लॉटर हाउस बनाया जाए, लेकिन जर्नलिस्ट जैसे माखनलाल चतुर्वेदी जी जो थे, इन्होंने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं होगा, हमारे सागर में आप किसी भी प्रकार का खून नहीं बहाएंगे, आप जो है स्लॉटर हाउस को नहीं बनाएंगे। तो इस तरीके से इन्होंने मना कर दिया। और माखनलाल चतुर्वेदी जी ने उस टाइम पे एक मैगजीन भी लिखी थी जिसका नाम था कर्मवीर, कर्मवीर, कर्मवीर गाइस, कर्मवीर। इन्होंने एक मैगजीन, तो ये आपको याद रखना पड़ेगा कि माखनलाल चतुर्वेदी जी ने कौन सी मैगजीन लिखी थी, इट्स नेम वाज कर्मवीर। याद रखेंगे आप लोग या नहीं? नेक्स्ट जो हमारे हिस्ट्री में सबसे तगड़ा मूवमेंट जो देखने को मिला था वो था झंडा सत्याग्रह, है कि नहीं है? और वही वाली बात है कि हमारा जो ट्राई कलर फ्लैग था वो लॉन्च कर, लॉन्च तो नहीं बोलेंगे लेकिन हाँ इसको होइस्ट कर दिया गया था। कहां पर जी? जबलपुर टाउन हॉल में। बस इतना याद रख लेना है, जबलपुर टाउन हॉल में इसको होइस्ट करा गया था 1923 को, जब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चल रहा था उस समय पर, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अब ये जो फ्लैग था क्यों होइस्ट करते हैं? अच्छा, फ्लैग पताका क्यों लहराते हैं? क्योंकि ये हमारा सिंबल है, हमारी आजादी का सिंबल है, ये लोगों को मोटिवेट करने का सिंबल है, हम ये भी बोल सकते हैं कि यूनिटी और इंटीग्रिटी को मेंटेन करने का सिंबल है, राइट। और हम इस फ्लैग के जरिए ये लोगों तक पहुंचाना चाह रहे थे कि देखो हम लोग यूनाइटेड हैं and we can fight against this brutal, this shameless British Raj, right. तो ये आपको समझना है झंडा सत्याग्रह के बारे में। अब इसके कई सारे ऑब्जेक्टिव्स थे, ऑब्जेक्टिव वही जो मैंने आपको बता दिए, लेकिन कुछ पर्सनालिटीज जी थी जो बहुत ज्यादा फेमस थी, जैसे कि एक जो बंदा था उसका नाम था अजमल खान साहब। क्या? अजमल खान साहब, अजमल खान साहब, ठीक है। दूसरे जो थे अजमल खान साहब ने सपोर्ट करा था to hoist the flag in the Jabalpur town hall. Then next जो बंदे थे जी प्रम, प्रेमचंद्र जी, प्रेमचंद्र Premchandra from where? Damoh, Damoh, right. तो ये भी आपको याद रखना, बुंदेलखंड का क्षेत्र है। नॉट ओनली दैट गाइस, इसके अलावा कई सारे लोग थे, जैसे सुंदरलाल जी, नाथुराम मोदी जी, देन सुभद्रा कुमार चौहान जी, माखनलाल चतुर्वेदी जी, जिनका जन्म कहाँ हुआ था? इलाहाबाद में हुआ था, लेकिन आ कहाँ गए थे जी? इंडिया में। खैर सॉरी, हाँ, सुभद्रा कुमारी चौहान का बता रहा हूं मैं, इनका जन्म इलाहाबाद में हुआ था, फिर हमारे <laughs> इंडिया बोल दिया था मैंने, एमपी में आ गई थी, फिर शादी हो गई थी ना इसलिए आई थी। फिर माखनलाल चतुर्वेदी जी का जो जन्म हुआ था वो होशंगाबाद में हुआ था, पूरे होश आवाज के साथ, पूरे होश में थे ये, ठीक है। Then next one Narhat Agarwal ji जो थे वो भी काफी ज्यादा इन चीजों से रिलेटेड थे। तो देखो नाम आपको याद रखना है। अब सुभद्रा कुमारी जी चौहान क्यों फेमस है? क्योंकि she was the first women जो इम्प्रिजन करी गई, और क्यों करी गई, कौन से मूवमेंट में या कौन से सत्याग्रह में ये रिलेटेड थी, तो याद रखना झंडा सत्याग्रह। कहां से? झंडा सत्याग्रह। तो ये देखिए आप अपना प्यारा तिरंगा, कई बार बच्चे भूल जाते हैं कि नीचे ग्रीन होगा ऊपर ऑरेंज होगा, या ऊपर ग्रीन होगा नीचे ऑरेंज होगा। तो आपको याद रखना है आसमान हमेशा ऑरेंज होता है, है कि नहीं है? जमीन हमेशा ग्रीन होती है। घास आप देखेंगे आपको जमीन पे मिलेगी, आसमान में घास नहीं मिलेगी, राइट। तो याद रख लेना। खैर नेक्स्ट वन हम देखें कि जो झंडा सत्याग्रह थे इसके अलग-अलग वेव्स देखने को मिली। जो सेकंड वेव थी वो आपको देखने को मिलेगी नागपुर में। नागपुर कहां पर जी? नागपुर में। और नागपुर में कौन बंदा था जिसने इसको आगे बढ़ाया था? That person was Devdas Gandhi. Devdas Gandhi, ये वाला देवदास नहीं है, ठीक है, जो गाना गा रहा है शीशे से शीशा टकराए, ठीक है, तो वो वाला देवदास मत समझ बैठना, ये देवदास गांधी है। Then next one Ram Gopal Chandra ji, then next one Rajendra Prasad ji, Sundarlal ji and all. ये सारे के सारे लोग जो थे इस इंसिडेंट से रिलेटेड थे और इनको जेल में बंद कर दिया गया। बस इतना आपको याद रखना है झंडा सत्याग्रह पे अगर कुछ आ जाता है तो। रिजल्ट क्या हुआ जी? रिजल्ट ये हुआ कि <laughs> ब्रिटिशर्स ने कहा भैया तुम अपने झंडे लहरा लो यार, कोई दिक्कत नहीं है, हम तो भैया माफी मांगते हैं, हम पैर पड़ लेते हैं, तुम्हारे पैर दर्द दिखा दो बस, हम तुम्हारे पैर भी दबा देंगे, ठीक है। तो ब्रिटिशर्स ने ये बोल के छोड़ दिया कि ठीक है भैया छोड़ो छोड़ो, झंडा लहराने दो। फिर सॉल्ट सत्याग्रह मध्य प्रदेश में देखने को मिला। अब आप लोग जानते होंगे दांडी मार्च हुई थी, है कि नहीं है जी? गांधी जी और उनके सारे एसोसिएट्स थे वो मिलकर दांडी मार्च करे थे। तो उस वो जो है ना, मतलब एक प्रकार से हम बोल सकते हैं इंडिया लेवल का सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट था कि भाई जो भी ब्रिटिशर्स लॉ बना रहे हैं हम उसको नहीं मानेंगे। नॉट ओनली दैट, जो भी ब्रिटिशर्स, आ, किसी प्रकार के ऑर्डर्स को मेंटेन कर रहे हैं हम उसको नहीं मानेंगे, जो सरकारी लेवल पे ब्रिटिशर्स काम कर रहे हैं हम उनको भी नहीं मानेंगे, और हम बल्कि कुछ नहीं देंगे यार, तुम्हारा ये टैक्स वैक्स है ना, सब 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 कुछ नहीं देने वाले। इंडियंस ने क्लियर बोल दिया था। तो गांधी जी उसके लीडर थे, सरगना थे, राइट। अब यही चीज हमारे मध्य प्रदेश में भी देखने को मिला। अब देखिए हुआ क्या था ना, जो सॉल्ट सत्याग्रह इंडिया लेवल पे हुआ था वो मध्य प्रदेश में क्या हुआ जी? पहली चीज आप ईयर याद रखो, कब हुआ सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट? 1930 में।
ठीक है, 1930 में, राइट। ये आपको याद रखना। मध्य प्रदेश से काफी सारे लोग थे जिनमें से एक बंदा था देवदास गांधी, ये मिल गया, देख रहे हो आप, देवदास गांधी जी मिल गए आपको। दूसरे जो बंदे थे वो थे गोविंद दास जी, और तीसरे जो थे आप देखेंगे जी द्वारका प्रसाद जी। तो ये जो तीन लोग थे, तीन पर्सनालिटीज थे गाइस, ये काफी ज्यादा फेमस थे, याद रखना है आपको, ये काफी ज्यादा फेमस थे, मध्य प्रदेश से बिलोंग करते थे। नॉट ओनली दैट, जबलपुर से ये मूवमेंट कुछ कुछ स्टार्ट हुआ था और पूरे मध्य प्रदेश में, सेंट्रल प्रोविंस में ये काफी ज्यादा एक्सपांड भी हो गया, राइट। फिर ये मूवमेंट धीरे धीरे बढ़ा, फिर बढ़ते बढ़ते ये पहुंच गया सियोनी के पास। कहां पर जी? सियोनी। तो मध्य प्रदेश का जो प्रेजेंट है सियोनी है, वहां पर ये मूवमेंट पहुंच गया और वहां पर एक पर्सनालिटी थी जिसका नाम था दुर्गा शंकर मेहता, ठीक है, दुर्गा शंकर मेहता जी, राइट। तो ये आपको याद रखना है जी, ठीक है। और फिर क्या करा जी, खंडवा, सीहोर, ऐसे कई सारी जगहों पे सॉल्ट लॉ जो था ब्रेक करा। सॉल्ट लॉ ही क्यों? अच्छा, गांधी जी बड़े चालाक थे, उन्होंने कहा कि ऐसी चीज पकड़ो जो कॉम्प्लिकेटेड नहीं हो। सॉल्ट लॉ, भाई सॉल्ट हर घर में डलता है, समझ रहे हो ना। पर एक मतलब एक पब्लिसिटी का बहुत आसान तरीका ढूंढते थे गांधी। गांधी की एक खास बात थी, उन्होंने कहा चरखा पकड़ लो, चरखा क्योंकि उस टाइम पे हर घर में चलता था। आज के समय में मुफ्ती और ली और ली कूपर इस तरीके के पैंट पजामे ये सब थोड़ी ना मिलते हैं, आज अलग चल रहा है माहौल, लेकिन उस टाइम पे सिर्फ चरखा होता था, राइट। तो इसलिए गांधी जी ऐसी चीज को पकड़ते थे जिसके थ्रू हम इजी वे में पब्लिसिटी पा पाए, राइट। नेक्स्ट जो आप सत्याग्रह देखेंगे मध्य प्रदेश में, वो देखने को मिला जंगल सत्याग्रह, ठीक है। अब जो जंगल सत्याग्रह हुआ था, जिसको अलग-अलग नाम से मतलब जाना भी आता है या फिर अलग-अलग जंगल्स में भी ये देखने को मिला। जैसे घोड़ा डोंगरी क्षेत्र में हुआ था तो उसको बोलते हैं घोड़ा डोंगरी सत्याग्रह, बैतूल के पास में आप लोग जानते होंगे। देन टूरिया जंगल सत्याग्रह, ये जानते हो। Then next one is Orchha जंगल सत्याग्रह, तो ओरछा वाले क्षेत्र, निवाड़ी वाले क्षेत्र में हुआ। तो इस तरह से ये सत्याग्रह देखने को मिला फॉरेस्ट में। फॉरेस्ट में ये सत्याग्रह क्यों करा गया था? क्योंकि फॉरेस्ट से रिलेटेड नियमों का पालन ब्रिटिशर्स नहीं कर रहे थे, या फिर हम लोग भी चाहते थे कि भैया ये जो पेड़ कटिंग कर रहे हैं, ये काटे जा रहे हैं, जंगलों में आग लगाए जा रहे हैं इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के नाम पर, तो ये सब हमारे यहाँ ना हो, तो उसको रोकने के लिए। अब घोड़ा डोंगरी में एक बंदा था जिसका नाम था गंजन सिंह, गंजन सिंह कोरकू, कोरकू जनजाति से, कोरकू, राइट। तो इन्होंने घोड़ा सत्या, जो घोड़ा डोंगरी क्षेत्र है वहां पर इन्होंने अपोज करा। Not only that, then Turia जंगल सत्याग्रह जो हुआ, यहां पर जो बंदा था उनका नाम था जी दुर्गा शंकर, दुर्गा शंकर बेटा आ जाओ शंकर जी। तो दुर्गा शंकर जी ने टूरिया जंगल सत्याग्रह में कहा भाग लिया। देन नेक्स्ट वन जो देखने, वही दो फेमस थे। देन चंद्र पादुका मसाकर, इस पे mppsc ने क्वेश्चन पूछा है। फिर से मैं बोल रहा हूं ज्यादा नहीं पढ़ना है, दो से तीन लाइन पढ़ो खत्म करो, इससे ज्यादा आएगा तो उतना कितना पढ़ोगे तुम लोग, कितने सारे फैक्ट्स याद करोगे, लेकिन कम पढ़ो लेकिन अच्छा पढ़ो। जैसे आपसे पूछा है चरण पादुका कब हुआ जी, चौदह जनवरी 1931, बात खत्म हो गई। अच्छा चरण पादुका को किस नाम से भी जाना जाता है, तो जलियांवाला बाग मसाकर ऑफ मध्य प्रदेश नाम से जाना जाता है। दूसरी लाइन खत्म हो गई, ठीक है। तीसरा जो चीज है जी, इसको किसने, मतलब लोगों को मारने के लिए, जैसे जलियांवाला बाग में जनरल ओडायर बंदा था, आपने नाम सुना होगा जनरल ओडायर, अरे भाई डायर जिसको ठोका था, किसने ठोका था याद है? हमारे बहुत फेमस व्यक्ति थे। अच्छा बताओ किसने ठोका था ब्रिटेन में आके, लंदन में आके? बताओ तुम लोग बताओ, जनरल ओडायर को मारने वाला कौन बंदा था जो मध्य प्रदेश से थे? मध्य प्रदेश से तो नहीं थे वो, उधम सिंह, शायद उधम सिंह ही थे, उधम सिंह। इन पे एक मूवी भी बनी हुई है, ठीक है। लंदन में आके इन्होंने उन्हीं के घर में बर्तन मांजे और फिर बाद में बंदूक निकाली और ठोक दिया, ऐसा कुछ था। मूवी बनी हुई है, देख लेना आप लोग, राइट। <coughs> फिर आप देखेंगे छतरपुर जो जिला था वहां पर ये सत्याग्रह हुआ, सत्याग्रह क्या बोलेंगे जी, मसाकर हुआ था। और जो इंग्लिश कैप्टन था जिसका नाम था फिशर, याद रखना है जी, Fisher, F I S H E R, इसने इस सत्याग्रह को करा था, ये आप याद रखना, वो सॉरी इसने अपोज करा था, या हम बोल सकते हैं जी चरण पादुका जो मसाकर हमारे मध्य प्रदेश में हुआ था उसके ऑर्डर इसी कमीने ने दिए, राइट। इसको आप लोग अगर चाहो तो ग्रीन मैंगो भी बोल सकते हो, ग्रीन मैंगो, ग्रीन मैंगो को हिंदी में कर लो, बिल्कुल मस्त, तुम्हें इसका नाम मिल जाएगा, समझ गए? कर लिया हिंदी में, क्या करा? ग्रीन मैंगो को हिंदी में क्या बोलोगे तो बोल के बताओ कमेंट बॉक्स में। <laughs> मैंगो को हिंदी में यार तुम लोग बता ही नहीं पा रहे क्यों? चलो नेक्स्ट, जो कुछ मूवमेंट, मतलब इन्होंने आ, कुछ डाटा दिया है, नाम दिए हुए हैं जो लोग मरे थे, राइट। तो गोविंद दास जी, हलकाई अहिर जी, धर्मदास जी, चीरू कुर्मी जी, है ना, तो इस तरीके के कई सारे लोग थे। That's all about the जंगल सत्याग्रह। फिर आप देखेंगे जी खंडवा क्षेत्र में पंजाब मेल मसाकर हो जाता है जुलाई 1931 में। यहाँ पर भी आप दो तीन फेमस पर्सनालिटीज के नाम याद रख सकते हैं, जैसे देवनारायण तिवारी जी हो गए, देन यशवंत सिंह जी हो गए, देन दलपत राव जी हो गए। तो ये तीन फेमस पर्सनालिटीज थी जो आपको देखने को मिलेंगी, वो काफी फेमस थी, पंजाब मेल मसाकर से डायरेक्टली रिलेटेड थे। अब देखो कितना क्या करना है क्या नहीं करना है, देखो इतना तो आपसे पूछा नहीं जाएगा कि कहाँ पर इन्हें सेंड कर दिया गया था या छोड़ा। जैसे आप लोग जानते होंगे काले पानी की जेल बहुत डेंजर जेल थी, मैंने लास्ट क्लास में भी बताया था। और ये सारी पर्सनालिटी जैसे वीर यशवंत जी हो गए, देव नारायण जी हो गए, इनको भाई मारा गया, मारा तो बाद में गया लेकिन हाँ मार दिया गया था, और दलपत राव जी को काले पानी की जेल में भेज दिया, समझना। देखो वीर यशवंत राव और देवनारायण जी को मार दिया गया था और दलपत राव जी को काले पानी की जेल में भेज दिया। याद रहे ये ठीक है, नहीं रहे लेकिन इतना तो याद होना ही चाहिए कि वीर यशवंत जी, देवनारायण जी, दलपत राव जी ये पंजाब मेल मसाकर से रिलेटेड है। करा कहते हैं इन्होंने ट्रेन में लूटी थी और फिर बाद में आग माग लगा दी थी और ब्रिटिशर्स को पकड़ के इनके साथ भी इन्होंने फुलझड़ियां जला दी थी, बात खत्म हो गई, ठीक है, इतना ही है, अब उससे ज्यादा क्या ही पूछेंगे। Then next one is Majan massacre या सोहावाल मसाकर। ये जो सोहावाल मसाकर जो देखने को मिलता है ये आपको देखने को मिला गाइस सतना में, सतना। और जो मेन लीडर था यहाँ पर उसका नाम था लाल बुद्धा प्रताप सिंह। मेरे साथ बोलो आप लोग, जल्दी बोलो, क्या नाम था? लाल बुद्धा प्रताप सिंह। क्या? लाल बुद्ध प्रताप सिंह, या ये आपको याद रखना है। फिर और भी फेमस पर्सनालिटीज थी जो लिखे हुए हैं, जैसे चिचली इंसिडेंट होता है, ठीक है। अब चिचली इंसिडेंट जो हुआ था जी, डायरेक्टली क्विट इंडिया मूवमेंट से रिलेटेड है, चिचली विलेज ऑफ नरसिंहपुर जिला, ठीक है। यहाँ पर भी जो दो फेमस बंदे थे, मतलब वही वाली बात है कि एक का नाम है मनसराम एंड गौरा देवी, मनसराम गौरा हुआ क्या था मैं बता देता हूँ। चलो क्या हो रहा है कि in which speeches were given against the Britishers. यहाँ पे तो ये मूवमेंट होगा तो ऐसे ही होगा। अब जब गलत मतलब बोलेंगे कि हम सही बोल रहे थे ब्रिटिशर्स के खिलाफ, तो ब्रिटिशर्स को गुस्सा आया, उन्होंने क्या करा जी, उन्होंने लोकल लीडर्स को अरेस्ट कर लिया। अब जब लोकल लीडर्स को अरेस्ट करा, जैसे आपने देखा होगा ना एक मूवमेंट था इसमें आग लगा दी गई थी, हाँ जी, बहुत फेमस था जलियांवाला बाग। क्यों हुआ था, उसका एक कारण था, ठीक है, एक क्षेत्र था, एक पुलिस स्टेशन था। बताओ तुम लोग, चौरी चौरा इंसिडेंट जिसको हम बोलते हैं, नाम सुना है चौरी चौरा इंसिडेंट का? नहीं सुना है यार, वो है ये चौरी चौरा इंसिडेंट हुआ था, इसमें पुलिस वालों को बंद करके आग लगा दी गई थी। खैर उसको छोड़ दो अभी आप। क्या हुआ था कि जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने फालतू में मतलब फायरिंग वायरिंग चालू कर दी थी यहाँ पर भी, और दो लोगों को वीरांगति मिल गई, that is Mansaram and Gaura Devi. खैर फिर इंदौर बुलियन स्कैंडल हुआ क्विट इंडिया मूवमेंट के टाइम पे, ठीक है, इंदौर के सराफा बाजार में ये सब कुछ कुछ देखने को मिलता है। फिर लोगों ने लाठी वाठी बरसाई। फिर राइस मूवमेंट भी देखने को मिला रीवा स्टेट में, तो वो भी थोड़ा बहुत याद रखिएगा। Fighting for the interest of the farmers only. यहाँ पे एक बंदा था जिसका नाम था त्रिभुवन तिवारी जी, जो वीरगति को प्राप्त कर लिए गए, है ना। फिर आखिरी में आप लोग जानते हैं त्रिपुरी क्राइसिस, जो बहुत ज्यादा फेमस है। इस पे मुझे ऐसा लग रहा है वासना वर्षा सब लोग याद रखना, इस पे हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आ सकता है त्रिपुरी क्राइसिस पे, फाइव मार्कर, बल्कि आप लोगों को लिखना भी चाहिए, राइट, लिखना ही चाहिए इस पे आंसर। क्या हुआ था मैंने वैसे तो बता ही दिया है। क्या हुआ, गांधी जी जो थे ना वो चाहते नहीं थे कि Subhash Chandra Bose Indian National Congress के लीडर बने, और त्रिपुरी सीट से सुभाष चंद्र बोस ही जीत रहे थे। फिर नेक्स्ट जो चुनाव हो रहा था वहां पर भी इनकी पॉपुलैरिटी इतनी थी कि लोग इनको पसंद कर रहे थे। देखो गांधी जी का तरीका बहुत अच्छा था, नो डाउट, नॉन वायलेंस, ठीक है, इतने फेमस गांधी जी व्यक्ति थे कि उनका तो कोई तोड़ ही नहीं है, right. But the thing is that कि लोगों को ये लगने लगा था कि यार गांधी जी क्या सही में सक्सेस दिला पाएंगे। तो गांधी की आइडियोलॉजी है प्रेम से बात करने की, भाई प्रेम, ब्रिटिशर्स तो हमसे प्रेम से बात कर नहीं रहे, तो लोगों का खून खोल रहा था। और सुभाष चंद्र बोस जी जो थे थोड़े से एक्टिव लीडर थे, इन्होंने मतलब मिलिट्री मिलिट्री मारा तोड़ी काटा फीटी एंड ऑल, इन पे ये विश्वास करा करते थे, ठीक है। अब जैसे ये लीडर बने Indian National Congress Tripuri session के ये लीडर बनते हैं, तो गांधी को पसंद नहीं आया। गांधी जी ने कहा कि मेरा जो बंदा है वो तो पट्टाभी सीतारमैया है, और पट्टाभी सीतारमैया की अगर हार हो रही है तो मेरी पर्सनल डिफीट है, वो मेरी पर्सनल हार है। क्या ये बोल दिया। अब जैसे ही उन्होंने ये बोला तो भाई दिमाग खराब हो गया सुभाष चंद्र बोस का, तो कंट्रोवर्सी हो गई। सुभाष चंद्र जी ने कहा कि हम तो रिजाइन कर देते हैं, और जब इन्होंने रिजाइन करा तो उस टाइम पे पट्टाभी सीतारमैया जो थे वो लीडर नहीं बने गाइस। लीडर कौन बना जी? राजेंद्र प्रसाद जी।
और राजेंद्र प्रसाद जी ने मीटिंग को प्रिसाइड करा। राजेंद्र प्रसाद जी, ये आपको याद रखना है, प्रसाद जी, ये उन्होंने मीटिंग को प्रिसाइड करा। तो that's all about it guys. अभी अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आपके पास 30 सेकंड का वक्त है, please do ask me, I am here for you only. Yes, I hope आपको हिस्ट्री काफी इंटरेस्टिंग लगी होगी। हाँ जी बताइए। देखो हिस्ट्री ऐसे सब्जेक्ट बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, मैं आपको सच बताऊं ना तो हिस्ट्री को बस एक पर्सनल, एक अपना एक डायरेक्टर वाला माइंडसेट लेके चलो, ठीक है, कि आपके सामने एक फिल्म चल रही है, आप एक डायरेक्टर हैं, जो भी हो रहा है वो आपके सामने पर्दे पर हो रहा है, ठीक है, या फिर आपको एक मूवी लिखनी है खुद की, तो इंडियन नेशनल कांग्रेस भी एक अपने आप में एक बहुत बड़ी वेब सीरीज है, लेकिन इसके कम से कम नहीं तो 60-70 एपिसोड्स हैं, ठीक है। अगर आप ऐसे एपिसोड देखेंगे ना तो आपको याद रहेगा। जैसे आप लोग जानते हो, आप लोगों ने कितने बच्चों ने मनी हाइस्ट देखी होगी, राइट। मनी हाइस्ट की अगर आप एपिसोड देखेंगे तो 4-5 सीजन में तकरीबन 35 से 40 घंटे का उसका पूरा मतलब टाइम पीरियड है, और तुम्हें याद है स्टार्टिंग से लेके क्या क्या हुआ, है ना। मनी हाइस्ट का कितना बड़ा सीजन है, या फ्रेंड्स के सीजन होते हैं, राइट। ऐसे ही इंडियन नेशनल कांग्रेस हो गई, या फिर आप बोल सकते हैं जी हमारे जो आजादी के समय के जो इंसिडेंट्स हो गए, इनको ऐसे ऐसे आप देखो कि ये छोटी छोटी स्टोरीज हैं, शॉर्ट स्टोरीज हैं। अगर आप इन चीजों को थोड़ा सा दिमाग लगा के इस तरह से पढ़ना चालू करोगे ना, hundred percent, hundred one percent I assure you, I guarantee you, this is going to be one of the famous as well as the, uh, most amazing subjects for you, right? I hope you understood guys. कोई भी डाउट हो तो पूछ सकते हैं, अदरवाइज मैं ये क्लास को रोकता हूं, फिर मैं एमपी ज्योग्राफी का आधे घंटे का session लूंगा, सिर्फ आधे घंटे का, और फिर प्रखर सर भी क्लास लेंगे, उसको कंटिन्यू करेंगे। खैर अभी अगर आपको कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं। यस, पीयूष समझ में आया? बुच्चर <laughs> आया आपने, ऑल क्लियर नो समी? देखो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप जरूर सॉल्व करिएगा, ठीक है। चलिए, so okay guys, thank you, thanks a lot for as usual listening very patiently and peacefully. After just 5 minute में मैं मिलता हूं, 5 मिनट से 5 से 7 मिनट में मैं मिलने वाला हूं आप लोगों से। फिर से हम लोग एमपी ज्योग्राफी की कुछ नदियों के बारे में जानेंगे और क्लास को ऑफ करेंगे, राइट। तो again thank you guys for listening very patiently and peacefully. Bye bye, ठीक, स्टे ट्यून्ड विद मी। हाँ जी सर, कंटिन्यू कर लूं?